मैं आपको आभारियू कि आप महलेकों बोलने दिया Honorable Minister भुवेंद्र जादुक जी ने पुरा सपस्ट से ये बील के बारे में बोला और आप ही सुशिल मुदी जी और हम लोगा पुसांद दंदा जी भी इसमें इसके पर बोला चाइमन सार ये भुवेंद्र जी बोलने का बाद ये बील का उपर में चर्चा देफिनितली वो आगरख किया का चर्चा होने का बाद भाद ही पास करेंगे तो मैं एप फोरेस्ट कॉंजर्बरेशन एमेंड मेल बीन 2023 इसका संब्धन में खड़ा हूँ और चाहता हूँ कि आप भुवेंद्र जी का नेत्रित में एप अच्छा से इसको निभाएंगे in future मैं भुवेंद्र जी का हम लोग काम का सब देखे वर्क्स देख रहा हूँ तो एक बात आ रहा है कि इनका नेत्रित में पुरा फोरेस्ट एंवर्मेंट को बचाने के लिए काम कर रहा है और ओनेरबल प्राइम मिनिस्टर का जो लक्स है कारबन इमिशन नेट जिरो करने का इसमें लक्सा में प्राप्ति हो सेकता है हो जाएगा ऐसा लग रहा है क्योंकि कि युज दिन पहले पुर्बंदरी जब काजिरंगा गया था एलिफेंट फेस्टिबल में उसकी टाइम में हम लोग देखा क्या जो सेंसिविटी दिखाया है फोरेस्ट संग्रक्षन के लिए ये बील उसका एक परिणाम है बॉन का अबदी जैसा आप बिशाय अपने उठाया इसमें डेफिनेटली हम लोग खुशी हम लोग खुशी जाते थे हैं लेकिन एक बात आपको बोलना है प्रॉनरबर मिनिस्टर भुपेंदर जी जैसे बिकास का कारण से आपने एजी थोड़ा एजी भी क्या है और इसको रक्ष में जीतना एंक्रोस्मेंप्ता था मेक्सिममेंक्रोस्मेंट पुरा एभीडिशन भी हो रहा है एंक्रोस्मेट टोटल एंक्रोस्मेंट था 30,620.78 km2 और इसका forest area 20.19 km एंख्रोष था और इसको आभी आम लोग आसाम गवर्मेंट ने इसको clear भी किया है Honorable Chief Minister उसको पुला strong handbag किया है लाम्डिंग में 14.50 पोबा में 17.50 बुरा सपुरिंग में 20.99 ऐसे करके 60.67 km उसको clear किया है देखा जाते हैं जो forest area इसको target करके चलता है विकास का मतलब ऐसा नहीं है कि आप forest कोई target करके चले और forest land कोई grab करने का वेवस्ता कीजिए इसके लिए मैं चाहता हूँ किया Honorable Minister एक forest department का एक सन्मिलन तो आप definitely करते हैं लेकिन forest department का एक स्ट्रॉंग सन्मिलन करना चाहिए जहाँ DFO और अडिस्टेशन जनेर अडिस्टेशन आपर सामील है और उसको forest land में नहीं उसको target नहीं करके चलने से अच्छा है आदमी लोग अभी देख रहा हूँ क्या वर फोरेस्ट लेंडी मंगता है five star hotel बना के लिए कोई काजिरंगा आसपास मंगते हैं कभी ऐसा नहीं करने से अच्छा तो उहां का जो आदिवासी लोग है फोरेस्ट का उपर में dependent आदमी है इसको थोड़ा संग्रशन मिलेगा यह अपने जो बोडर एरिया का बात बोला है आसाम मैं नोटीस में भी देख रहा हूँ उसमें जो आसाम इंटर स्टेट बोडर में भी प्रोब्लेम है और अंटरनेशनल ब्रोब्लेम जो बोडर है उस आप देखें बड़ा बड़ा जो पेड़ है इसको काटके खतम किया है लेकिन आभी गॉर्मेंट ने हम लोगा मोदी जी आने का बात इसको थोड़ा टाइट किया हुए क्योंकि जिरो एमिशन ने जिरो एमिशन 2020 का जो बात हुए NDC का टार्गेट जो फूलफिल करने का ब मेरा एक मरना है किया आम जितना एरिया पे फोलेस्ट इज़ा पर देखा फोलेश्स इसे अरिया ज़ादा है और सैंट्रल गोर्मेंट उसको यह सबागा पावंदी लागाब कर अर्थ इसलिए डिडिवेस्ट आई जो फोले फोलेस्त में आभी गाओं बस गया वहां पर क् कि बहुत एरिया में पुरा इंडिया मी भी देख रहा हूं। उब दीफोरेस्ट इरिया में क्या होगा उसका त्रश। करने से अच्छा था मैं ज़्यारा नहीं बोलते हुए। एक forest conservation amendment bill जो है एक बिल को मैं समर्थन करता हूँ और आशा रखता हूँ कि इसमें जो maximum आपने कभर किया और इसको जो बिरुधी जो बुल रहा है और इसको बिरुधी जो बुल रहा है जो एगेंस परटी आम लोग आभी तो है नहीं उनलोग का खाली बाहर में परचार कर रह है और 90 परसेंट एरिया इस जो संदेश जुकत बंगलादिशी था उसमें एंक्रोस करके उसको आभी भागा रहा है वो बतला है लेकिन जाधा तो उनलोग एंक्रोस करके रखा था अभी जो पोबा एरिया माजुली जैसे एरिया में उनलोग घुशा है पोबा जो जो जैस कर रहा है इसको मैं समतन करते हूं मेरे बक्त मुझा है अन्यवाद कमक्योक्षा जिमाने इस देशे